StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी को गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Happy Republic Day to all of you. ध्यान रखिएगा, इस बार का जो रिपब्लिक डे है ये सेवेंटी फिफ्थ है। आप सबको पता ही होगा कि जो पहला रिपब्लिक डे सेलिब्रेट किया गया था वो था 1950 में, तो इसी की वजह से ये सेवेंटी फिफ्थ रिपब्लिक डे हो जाता है। एंड देखिए, पूरे साल भर में कई सारे त्यौहार आते हैं, बहुत सारी खुशियां होती हैं, लेकिन साल में दो बार ऐसा मौका आता है, 26 जनवरी और 15 अगस्त, जो कि अलग ही फील होता है, राइट। अपने देश को लेकर एक अलग प्राउड मोमेंट सा फील होता है। तो यहां पर आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर जो रिपब्लिक डे पर परेड निकलता है उसमें क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट हैं, कौन सी थीम है इस बार को जिसको लेकर आगे बढ़ाया गया है, ये आप देख सकते हो। Nari Shakti और Military Might जो आर्म्स हैं उसको रिप्रेजेंट किया गया। वुमेन एम्पावरमेंट इस बार का सबसे बड़ा आपको, अ, पावर देखने को मिलेगा, स्पेशली अगर आपने आज परेड देखा होगा तो। इसके बारे में आपको बताऊंगा कि एग्जैक्टली क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीजें रही हैं, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, हमारा रिपब्लिक डे का सेल स्टार्ट हो चुका है। कल तक, कल तक आपके पास मौका है। कोई भी बैच अगर आप लेना चाहते हो स्टडी आईक्यू पर, चाहे यूपीएससी से रिलेटेड हो, जैसे कि 26 मई को जो प्रीलिम्स होगा एसआईपी आप ले सकते हैं। अगर आप 2025 की तैयारी कर रहे हैं जिसमें पूरी तैयारी चाहिए, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ, तो हमारा फाउंडेशन बैच ले सकते हैं। इनको ज्वाइन करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल सके। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले यह देखते हैं कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है। देखिए, इस बार का जो रिपब्लिक डे मैंने आपको बताया, वुमेन एम्पावरमेंट को बहुत बड़े स्तर पर रिप्रेजेंट कर चुका है। इनफैक्ट जो पूरा परेड अगर आपने देखा होगा तो उसमें बड़ी संख्या में जो महिलाओं का पार्टिसिपेशन है वो देखने को मिला था, क्योंकि यहां पर जो महिलाओं का रोल है देश को आगे बढ़ाने में, उसको लेकर कहीं ना कहीं फोकस में रखते हुए इस बार का republic day parade को सेलिब्रेट किया गया। स्पेशली मैं आपको बता दूं, पहली बार all women tri service contingent, मतलब कि जो हमारी आर्मी है, एयरफोर्स है और जो नेवी है, उसमें जो महिलाएं हैं उनको एक साथ ट्राई सर्विस कंटिंजेंट जो है वो पहली बार रिप्रेजेंट किया गया है। फिर इसके साथ साथ आप ये देख सकते हो कि जो परेड होता है वो कहां से शुरुआत होती है और कहां पर एंड होता है। बहुत से लोग शायद इसके बारे में नहीं जानते हैं, क्योंकि क्या होता है कि टीवी पर हमें यूजुअली दिखता है कि जो कर्तव्य पथ है, जिसको पहले राजपथ बोला जाता था, वहीं पर परेड दिखता है हमें टीवी पर, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं है। मैं आपको बता दूं, ये राष्ट्रपति भवन, सबसे पहले इसकी शुरुआत होती है राष्ट्रपति भवन से, और आज का जो परेड है वो 10 बजे के आसपास, साढ़े दस, साढ़े दस बजे के आसपास स्टार्ट हुआ था। तो राष्ट्रपति भवन के जस्ट सामने, अगर आप में से जो लोग दिल्ली आसपास रहते हैं या फिर आपने गए होंगे तो आपको आपने देखा होगा राष्ट्रपति राष्ट्रपति भवन के जस्ट सामने यहां पर एक चौक है जिसको कहा जाता है विजय चौक। तो इस विजय चौक से ही जो पूरा परेड है वो स्टार्ट होता है और उसके जस्ट सामने आपको पता ही है ये है आपका India गेट। तो India गेट और राष्ट्रपति भवन के बीच में ये जो पूरा मार्ग है, जो रास्ता है, इसी को कहा जाता है कर्तव्य पथ, ठीक है। तो वहां से विजय पथ से ये स्टार्ट होता है, India गेट होते होते आप देख सकते हो यहां पर जो तिलक मार्ग है, फिर वहां से बहादुर शाह जफर मार्ग हो गया और आगे चलकर फाइनली जो रेड फोर्ट है, लाल किला, वहां पर जाकर ये जो पूरा परेड है वो एंड होता है। तो ये चीज आपको समझना है कि ये सिर्फ राजपथ के लिए नहीं होता है, मतलब कर्तव्य पथ के लिए नहीं होता, ये पूरा आपका लाल किला तक जाता है। अगर हम इस बार के थीम की बात करें, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस बार का जो थीम है वो है विकसित भारत एंड India लोकतंत्र की मातृका, मतलब कि nation's aspiration and its role as the nurturer of democracy. तो जो भारत के डेवलपमेंट है उसको एक तरह से इस बार के थीम में इंक्लूड किया गया है। यहां पर जो डिफेंस सेक्रेटरी हैं उन, उनकी तरफ से बताया गया कि the parade will prominently feature women marching contingent, और यहां पर जो स्टेट्स हैं, यूटीज हैं, उन सब की जो झांकियां हैं वो इस बार काफी बड़े स्तर पर निकली हैं। इनफैक्ट आपको बता दूं जो टैबलो है उसको लेकर इस बार कुछ विवाद भी हो गया था। पंजाब सरकार के द्वारा यहां पर आरोप लगाया गया कि उनकी झांकी को यहां पर रिजेक्ट कर दिया गया। इनफैक्ट वेस्ट बंगाल में जो ममता बनर्जी हैं उनका भी यह कहना था कि हमारी झांकी को जो है आपका रिजेक्ट कर दिया गया है। तो यहां पर थोड़ा सा एक बार जल्दी से यह भी देख लेते हैं जो टैबलो होती है उसको कैसे चूज किया जाता है। बेसिकली यहां पर जो डिफेंस मिनिस्ट्री की सोर्सेज से बताया गया कि जो अलग-अलग यूटीज हैं, यूनियन टेरिटरी, स्टेट हो गए, वो यहां पर अपना नॉमिनेशन भेजते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट को और कहते हैं कि हम अपने राज्य को रिप्रेजेंट करना चाहते हैं झांकी के माध्यम से। तो यहां पर एक एक्सपर्ट कमेटी बैठती है जो कि बहुत सारे मीटिंग्स करती है और वहां पर देखती है। और इस, इस एक्सपर्ट कमेटी में मैं आपको बता दूं जो अलग-अलग फील्ड से पर्सन है, art, culture, painting, sculpture, music, architecture, उसके अंदर ये एक्सपर्ट कमेटी के अंदर लोग होते हैं और उनके द्वारा मीटिंग्स के तहत डिसाइड किया जाता है कि कौन से राज्य का सिलेक्शन करना है, किसको रिजेक्ट करना है। मतलब बहुत सारे बेसिस होते हैं और, और, और यहाँ पर first meeting, second meeting, third meeting, उसके हिसाब से जो है आपका फाइनली चूज किया जाता है। मैं आपको बता दूं इस बार जो रिपब्लिक डे 2024 परेड जो हुआ है इसमें लगभग 30 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज ने अप्लाई किया था, जिसमें से आप कह सकते हैं कि लगभग 15-16 जो स्टेट्स और यूटीज हैं उनको इस बार सेलेक्ट किया गया है। लेकिन यहां पर जो पंजाब और वेस्ट बंगाल है उनका रिजेक्ट कर दिया गया था और इसीलिए पंजाब और वेस्ट बंगाल ने डायरेक्टली केंद्र पर आरोप लगाया था कि हमारे जो झांकियां हैं उसको सरकार निगलेक्ट कर देती है। खैर मैं आपको बता दूं पिछले 7-8 साल में देखोगे जैसे वेस्ट बंगाल हो गया तो 7-8 साल में लगभग 5-6 बार बंगाल का भी चुना गया है और करीब पाँच छह बार पंजाब का भी चुना गया है। तो ऐसा नहीं है, मतलब ये, और इसको लेकर थोड़ा सा भी चर्चा भी हो रही है कि कैसे इक्वल रिप्रेजेंटेशन, मतलब अगले तीन चार साल में ऐसा ना हो कि कोई भी राज्य छूट जाए, सभी राज्यों को कवर किया जाए, ये भी यहां पर कोशिश अभी जारी है। अब देखते हैं शायद वो अगले बार से स्टार्ट होगा। खैर अब हम आते हैं कि यहां पर इस बार का जो परेड था उसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीजें थी। देखो यहां पर जो ग्राउंड ब्रेकिंग इनिशिएटिव लिया गया इस बार के परेड में, और वो पहली बार हंड्रेड वुमेन आर्टिस्ट जो पूरा प्रोसेशन है उन्होंने शुरुआत किया इसका। ये अगर आप देखोगे जो पूरे परेड की शुरुआत हुई थी यहां पर कर्तव्य पथ पर, ये आप देख सकते हैं for the first time ever the parade is being heralded by over hundred women artist, जिस जिन्होंने भारत की जो सभ्यता है, जो कल्चर है हमारा, जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जैसे शंख हो गया, नगाड़ा हो गया, उसके माध्यम से ये जो पूरा परेड है उन्होंने इसकी शुरुआत की। फिर आगे चलकर आप देख सकते हो यहां पर जो हाईएस्ट गैलेंट्री अवार्ड होता है हमारे देश का, that is Paramvir चक्र और अशोक चक्र, उनके जो उनके जो विनर्स होते हैं उन वो यहां पर जो जो है उनको रिप्रेजेंट किया जाता है मार्च में। फिर उसके बाद मैं आपको बता दूं इस बार के अगर हम चीफ गेस्ट की बात करें तो आपको पता ही होगा कि जो फ्रांस के राष्ट्रपति है इमैनुअल मैक्रॉन, वो इस बार आ रखे हैं। और आपने देखा होगा कल जो है प्रधानमंत्री जी आ, उनको जयपुर में रिसीव किए और एक जयपुर में रोड शो भी निकला था। जी हाँ, रो, रोड शो निकला था। और साथ ही साथ इसको देखते हुए इस बार फ्रांस की जो कंटिंजेंट है उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया है। जो मार्चिंग कंटिंजेंट है 95 मेंबर्स का, और साथ ही साथ 33 मेंबर्स का जो बैंड वाला कंटिंजेंट है उन्होंने पार्टिसिपेट किया। ये आप देख सकते हो, ये आज आज का ही है दृश्य, that is जो फ्रांस का बैंड है और जो मार्चिंग कंटिंजेंट है वो एक साथ यहां पर परेड कर रहा है। तो एक, एक अच्छा लगता है, दूसरे देश को भी अच्छा लगता है यहां पर कि वो भारत में आकर, या फिर भारत के भी कई बार आपने देखा होगा हमारे जो कंटिंजेंट कंटिंजेंट है वो भी फ्रांस जाते हैं और इस तरह से अपने देश को रिप्रेजेंट करते हैं। ये कई बार होता रहता है। फिर इस बार यहां पर जैसा मैं आपको बता रहा था कि जो Military Might है भारत का उसको भी दिखाया गया है। जैसे कि for example tank T nine Bhishma tank जो हो गया उसको भी रिप्रेजेंट किया गया कर्तव्य पथ पर, आप देख सकते हैं इस तरह से ये चल रहा था। इसके अलावा यहां पर नाग मिसाइल सिस्टम, देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये भारत के डिफेंस सिस्टम का, जो नाग मिसाइल डिफेंस सिस्टम है इसको टैंक डिस्ट्रॉयर भी कहा जाता है। ये आप देख सकते हो, इनफैक्ट मैं आपको और अच्छे से दिखाता हूं इस पिक्चर में, ये आप देख पाओगे यहां पर इसको टैंक डिस्ट्रॉयर कहा जाता है। तो काफी हद तक मदद कर सकता है अगर फ्यूचर में किसी भी प्रकार की हमें इसकी जरूरत पड़ती है। फिर इसके अलावा यहां पर ऑल टेरेन व्हीकल आप देख सकते हैं, इसको भी यहां पर दिखाया गया, रिप्रेजेंट किया गया कर्तव्य पथ पर। इसके अलावा रडार सिस्टम आज के डेट में आपको पता ही है, और भारत के द्वारा बनाया हुआ रडार सिस्टम स्वाति, इसको भी इस बार के रिपब्लिक डे के परेड में शामिल किया गया है। इसके अलावा आपने देखा ही होगा कि पिनाका मिसाइल ये कितना इंपॉर्टेंट हो गया है, मतलब इसको भारत का आयरन डोम, जैसे इजराइल का आयरन डोम है इसी तरह से पिनाका मिसाइल को भी भारत का आयरन डोम बोला जाता है। इसका जो रेंज अगर आप देखोगे तो 37.5 किलोमीटर का होगा। और यहां पर जो पूरा सिस्टम आता है ना, एक लॉन्चर आता है, उसमें 12 रॉकेट आपको देखने को मिलेंगे, मतलब ये 6 इसके अंदर, 6 इसके अंदर, तो टोटल एक ट्रक पर 12 रॉकेट देखने को मिलते हैं और यहां पर बहुत खतरनाक तरीके से अटैक करता है दुश्मनों पर और ये काफी हेल्पफुल साबित हो सकता है भारत के डिफेंस में और इसको एक्सपोर्ट भी किया जा रहा है भारत के द्वारा, तो इसको भी रिप्रेजेंट किया गया। फिर इसके अलावा जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि जो पहली बार ऑल वुमेन ट्राई सर्विसेज का जो कंटिंजेंट है वो यहां पर कर्तव्य पथ पर पहली बार जो है लाया गया है। या इसके अंदर जैसा मैंने आपको बोला था कि Indian navy, Indian air force और इंडियन आर्मी तीनों जो उसमें महिलाएं हैं, वुमेन सोल्जर्स हैं, वो उस उनके उसके अंदर जो है लाई गई हैं। फिर इसके साथ साथ यहां पर आप देख सकते हो women armed forces medical services contingent, उनको भी पहली बार रिपब्लिक डे के परेड में शामिल किया गया। और इसके साथ साथ देखिए हर साल जब भी republic day parade होता है ये बड़ा अच्छा दृश्य लगता है मुझे, जो बीएसएफ की कैमल कंटिंजेंट है वो हमेशा पार्टिसिपेट करती है। आ, इनके अगर आप देखोगे मूंछ, बड़े बड़े मूंछ होते हैं, ऊंट पर आते हैं, तो बड़ा ही सुंदर दृश्य होता है। तो इस बार भी वैसा ही हुआ। अब हम अगर बात करें टैबलो की, दैट इज जो झांकियां निकलती हैं अलग अलग राज्यों की, वो आप देख सकते हो अरुणाचल प्रदेश का जो टैबलो है इसमें मैं आपको बता दूं, ये अगर आप देखोगे ना तो यहां पर जो एक कम्युनिटी रिजर्व है जिसको 2017 में सेटअप किया गया था, इसका नाम है सेंगचुंग बुगुन विलेज कम्युनिटी रिजर्व, ठीक है, जो कि अरुणाचल प्रदेश के रिच बायोडाइवर्सिटी और ट्रेडिशनल कल्चरल हेरिटेज को एक तरह से रिप्रेजेंट करता है। तो वो इस बार के झांकी में देखने को मिला अरुणाचल प्रदेश के। जहां तक हरियाणा की बात है, मैं आपको बता दूं यहां पर अगर आप देखोगे तो जो वुमेन है उनका जो पार्टिसिपेशन है, स्पेशली डिजिटल India जो इनिशिएटिव लिया गया है जिसके माध्यम से वो अलग अलग सर्विसेज का फायदा लेती हैं, जो टैबलेट है वो यहाँ पर जो महिला है, लड़की है वो पकड़ी हुई है। तो एक तरह से डिजिटल महिलाओं का जो डिजिटल डिवाइसेज है उनके पास, उनके एम्पावरमेंट को एक तरह से सिंबलाइज करता है। फिर यहां पर आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश, देखिए अगेन यहां पर भी जो महिलाओं का सशक्तिकरण है उसको दिखाया गया है। मध्य प्रदेश की जो पहली फर्स्ट वुमेन फाइटर पायलट हैं that is Avani Chaturvedi, I am sure इनका नाम आपने सुना होगा, उनको यहां पर इसमें दिखाया गया जैसे कि आप देख सकते हो। और इसके साथ साथ महिलाओं का जो पार्टिसिपेशन है अलग अलग सेक्टर्स के अंदर, from modern services to traditional industries, उसको भी शामिल किया गया था मध्य प्रदेश के जो टैबलो है उसके अंदर। फिर इसके साथ साथ मणिपुर का अगर हम बात करें तो मणिपुर के द्वारा जो उनका 500 साल पुराना मार्केट है जिसको कहा जाता है ईमा कैथल, ठीक है, that is one and only in the world that is run entirely by women. मतलब इकलौता ऐसा मार्केट है पूरे दुनिया में, और वो भी 500 साल पुराना, जो कि पूरी तरह से महिलाओं के द्वारा रन किया जाता है, उसको यहां पर जो है शोकेस किया गया। जहां तक उड़ीसा का सवाल है, अगेन यहां पर भी आप देख सकते हैं जो वुमेन एम्पावरमेंट है उनके अचीवमेंट हो गए, साथ ही साथ जो हैंडीक्राफ्ट और हैंडलूम सेक्टर है जो कि महिलाओं के द्वारा चलाया जाता है उसको भी यहां पर उड़ीसा वाले टैबलो में देखने को मिलेगा। फिर जहां तक उत्तर प्रदेश का सवाल है तो देखिए इस बार तो हम सब जानते हैं भव्य तरीके से जो राम मंदिर का इनॉग्रेशन है वो किया गया था। तो उत्तर प्रदेश के झांकी में आपको जो रामलला है उनको एक तरह से रिप्रेजेंट करने की यहां पर कोशिश की गई। फिर इसके साथ अगर हम राजस्थान की बात करें तो यहां पर भी आपको वुमेन एम्पावरमेंट, जो महिलाओं का हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज है उसके डेवलपमेंट को दिखाया गया है और कैसे यहां पर जो फेस्टिव कल्चर है राजस्थान का उसको रिप्रेजेंट करने की कोशिश की गई है। फिर यहां पर अगर हम बात करें जो अलग अलग कुछ मिनिस्ट्रीज होती हैं, स्पेशली मैं सबके बारे में नहीं बता रहा हूं, लेकिन स्पेशली इसरो, आपको पता ही होगा पिछले साल चंद्रयान थ्री को लेकर कितनी चर्चा हुई। तो इसरो का जो झांकी था, टैबलो था, उसमें यहां पर चंद्रयान थ्री जो लैंड किया था मून के साउथ पोल पर, पहला देश बना था पूरी दुनिया में, तो उसको यहां पर रिप्रेजेंट जो है किया गया है। फिर इसके अलावा यहां पर अगेन एक बहुत ही अद्भुत दृश्य लगता है मुझे जब भी यहां पर जो बाइकर्स हैं उनके द्वारा जो है कर्तव्य दिखाया जाता है। तो सीआरपीएफ वुमेन बाइकर्स शोकेस जो है कर्तव्य पथ पर यहां पर आपको देखने को मिलेगा, तो ये भी काफी अच्छा होता है। फिर इसके साथ साथ आपको पता है हमारे फाइटर जेट्स और हेलीकॉप्टर्स के द्वारा भी काफी सारे चीजें यहां पर शोकेस की जाती हैं। तो सबसे पहला ये जो दृश्य आप देख रहे हो ना, ये है आपका प्रचंड, जो एचएएल के द्वारा बनाया गया है light combat helicopter Hindustan Aeronautics Limited के द्वारा। तो उसने भी यहां पर जो है शोकेस किया है skill fly past over Kartavya Path, तो वहां से उड़ता है। एंड I am sure कि आप में से जो लोग कभी देखे होंगे जो है तो उसमें कई बार अलग अलग प्रकार का रिप्रेजेंटेशंस देखने को मिलता है। इसके अलावा यहां पर क्योंकि अब आपको पता ही है फ्रांस के राष्ट्रपति आए हुए थे और जो हमने राफेल है वो फ्रांस से ही खरीदा था, तो आप देख सकते हैं कितना अद्भुत दृश्य देखने को मिल रहा है। Six Rafale aircraft fly over Kartavya Path in Marut formation, ठीक है, तो ये भी आपको देखने को मिलेगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स थे दोस्तों इस बार के। और कंक्लूजन में मैं आपको बता दूं कि इस बार लगभग 77,000 इंडिविजुअल्स ने पार्टिसिपेट किया था और जिसमें 42,000 जो सीट्स हैं वो जनरल पब्लिक के लिए रिजर्व की हुई थी। तो ये था आपका India रिपब्लिक डे 2024 का हाईलाइट्स। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, देखो आपको पता ही होगा कि 26 जनवरी के बाद ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी को बीटिंग रिट्रीट का सेरेमनी होता है। क्या आप बता सकते हो इसका सिग्निफिकेंस क्या है ये बीटिंग रिट्रीट का? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहां पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।